पूरे राजस्थान की राजनीति गरमाई हुई है क्योंकि यहाँ पर अब जब से एग्जिट पोल आ गए हैं तब से अलग-अलग तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कोई कांग्रेस को जिता रहा है, कोई बीजेपी को जिता रहा है, लेकिन ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा क्योंकि कुछ समय का ही इंतजार बचा है इसमें कि कौन बनने वाला है राजस्थान का सिरमौर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि पायलट और प्रियंका गांधी की जो जोड़ी हाईलाइट हुई थी, कांग्रेस का जो प्रचार हुआ था, और दूसरी तरफ है मोदी और शाह की जोड़ी, तो कौन सी जोड़ी किस पर भारी पड़ने वाली है आपको बताएंगे सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में, करेंगे इस मुद्दे पर चर्चा, इसलिए जुड़े रहिएगा लास्ट तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्थान संवाद। और इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद है यहाँ पर हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। तो यहाँ पर अब एक तराजू में जब हम चीजें तोलते हैं तो दो पलड़े रहते हैं वहां पर, एक पलड़े में कांग्रेस है और एक पलड़े में बीजेपी है। दोनों की अगर हम प्रचार प्रसार की सारी चीजों को मिलाकर देखते हैं तो एक तरफ लगती है मोदी शाह की जोड़ी और दूसरी तरफ है प्रियंका और पायलट की जोड़ी भी काफी मशहूर हुई थी। दोनों के सोशल मीडिया पर प्रचार के इतने वीडियोस वायरल हुए थे, आप इस खुद इसके साक्षी हैं। तो आपको क्या लगता है कि पलड़ा किस तरफ भारी पड़ने वाला है?
देखिए, ज़ाहिर सी बात है कि जोड़ियां चाहे हम कितनी भी बनाएं, क्योंकि पायलट और प्रियंका जो है वो अमूमन कई मंचों को उन्होंने साझा किया है, प्रचार में भी साथ में रहे हैं और पायलट जितनी बार भी नाराज होते दिखे मनाया भी प्रियंका गांधी ने ही है।
हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं ये प्रियंका गांधी का भी मानना है कि चाहे यूपी हो या राजस्थान, भीड़ पायलट खींच सकते हैं। तो मुझे लगता है कि प्रियंका गांधी को सचिन पायलट की ज़्यादा ज़रूरत है बजाय कि सचिन पायलट को प्रियंका गांधी की, और इसीलिए ये जोड़ी बनी थी।
हम्म।
लेकिन अगर आप मोदी शाह की जोड़ी को इससे कंपेयर करते हैं तो जाहिर तौर पर राजस्थान में जिस तरीके के रुझान देखने को मिल रहे हैं, जिस तरीके की बातें सुनने को मिल रही है, जिस तरीके के वोटिंग के बाद फीडबैक्स आ रहे हैं, तो जाहिर तौर पर लगता है कि अभी फिलहाल हालांकि टक्कर कांटे की है, पर मोदी शाह की जो जोड़ी है उसने राजस्थान में एक एज पा ली है।
हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं प्रियंका गांधी और सचिन पायलट की जोड़ी से आगे निकल गई है। लेकिन समझना होगा हमें इस बात को कि कहीं ना कहीं दूर से दिखने वाली प्रियंका गांधी और सचिन पायलट की जोड़ी
हम्म। हम्म।
वो सिर्फ बाहरी दिखावे की जोड़ी है। अगर वो अंदर तक भी उतने ही एक दूसरे की बातें मान रहे होते तो फिर शायद वो अमित शाह और नरेंद्र मोदी के लेवल की जोड़ी हो जाती।
हम्म।
प्रियंका गांधी जब आती है राजस्थान, तब भीड़ उनको चाहिए होती है तो Sachin Pilot को साथ कर लेती है।
जी।
यूपी में अपनी लड़की हूं लड़ सकती हूं कि कैंपेन को चलाते हुए जब वो इलेक्शन प्रचार करती है तब उन्हें भीड़ चाहिए होती है तो वो Sachin Pilot को साथ में रख लेती है। लेकिन जब बात आती है कि भाई Sachin Pilot जो मुद्दे उठा रहे हैं उनको भी तो मानो, जिसके लिए अनशन कर रहे हैं उसकी मूल वजह तो कांग्रेस को ही बढ़ाना है, उनको तो मानो, जिनके लिए जनसंघर्ष यात्रा कर रहे हैं उनको तो मानो।
हम्म। जी।
ये सारी बातें मानने, Sachin Pilot को आगे लाने, जो राजस्थान की जनता चाहती थी कि Sachin Pilot आगे आए, वो चीजों को मानने के लिए हमेशा प्रियंका गांधी पीछे हट जाती है।
हम्म।
लेकिन जहां पर Sachin Pilot का इस्तेमाल करना होता है वहां पर वो आगे आ जाती है। कहने का मतलब ये कि ये जो जोड़ी है, ये जोड़ी एक दिखावे की जोड़ी है और कहीं ना कहीं वो सिर्फ और सिर्फ पायलट को इस्तेमाल करने के लिए उस जोड़ी का काम लिया जा रहा है।
हम्म। दिखावे की, जी।
लेकिन सच्चाई ये है, अपने शिष्टाचार के चलते, अपने आ, निष्ठा के चलते Sachin Pilot ने कभी बगावत नहीं की, कभी आ, इस जोड़ी को तोड़ा नहीं, हमेशा आदर सत्कार किया है प्रियंका गांधी का। ये उनके संस्कारों की बात है। लेकिन असल में ये जोड़ी का कमाल तब दिखता जब Sachin Pilot के सारे फीडबैक माने जाते हैं, Sachin Pilot की सारी बात मानी जाती है। Sachin Pilot ने जिस तरीके से 21 सीटों से 100 सीटों तक कांग्रेस को लाए, उस करिश्मे को माना जाता, उनको कहीं ना कहीं तवज्जो दी जाती। लेकिन ये सारी चीजें नहीं की गई, इसीलिए मुझे लगता है कि ये जोड़ी जो है वो सिर्फ दिखावे की जोड़ी।
हम्म। जी बिल्कुल सही कहा आपने, ये सिर्फ दिखावे की जोड़ी है। अगर मोदी और शाह की जोड़ी की बात की जाती है तो ये ऐसी तूफानी जोड़ी है, इनके लिए हुए जो फैसले होते हैं वो सबकी जमीनें हिला देते हैं, इस तरह के फैसले होते हैं। और राजस्थान के सिनेरियो की अगर हम बात करें तो आपको क्या लगता है कि ये जोड़ी कुछ कमाल करके दिखा पाएगी?
देखिए, कमाल तो पूरे भारत में करके दिखाया ही है, इस जोड़ी ने ही करके दिखाया है।
हम्म।
डूबती हुई भाजपा को किस तरह से उगता हुआ सूरज बनाया है, वो इसी जोड़ी ने बनाया है।
हम्म।
कौन जानता था कि गुजरात में जब पूरी तरह से गुजरात भाजपा के पास था भी नहीं और गुजरात में भाजपा को इस प्रचंडता के साथ लाने का सोचते भी नहीं थे, तब ये दोनों मिले थे, प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह।
हम्म।
और तब की मुलाकात एक मिशन में बदली और वो मिशन से गुजरात को न सिर्फ बीजेपी में लाया गया, बल्कि गुजरात के विकास को भी चार चांद बनाकर, उस विकास को एक मॉडल विकास का बनाकर भारत में किस तरह से भाजपा का परचम फैलाया। आज भाजपा दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है, दुनिया की सबसे संपन्न पार्टी बन चुकी है। कहीं ना कहीं उसके राज के चलते अब पूरे दुनिया में ये बात है कि प्रधानमंत्री मोदी वर्ल्ड लीडर बन चुके हैं।
जी।
तो अब इस जोड़ी पर कोई सवाल पूछना लाजमी ही नहीं है। लेकिन राजस्थान की जहां तक बात करें तो क्योंकि पिछला चुनाव जो था वो एक मार्जिनल अंतर से हारा था, लेकिन उस हार की बड़ी वजह जो है वसुंधरा राजे पूर्व मुख्यमंत्री को माना जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि मोदी तुझसे बैर नहीं पर वसुंधरा तेरी खैर नहीं, और उसको सीख लेते हुए कहीं ना कहीं पीएम और अमित शाह की जोड़ी ने ये सोचा कि वसुंधरा राजे को अब इस चुनाव में लाया ही ना जाए, उनको गौण रखा जाए, और वही किया।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
तो इस जोड़ी की सबसे अहम और सबसे खास बात यह है कि ये अगले चुनाव की तैयारी पिछले चुनाव के खत्म होने के तुरंत बाद से कर देते हैं और जहां कोई गलती हुई है उस गलती से सीखने की कोशिश करते हैं, भरसक तैयारी करते हैं और इसी वजह से कहीं ना कहीं हर जगह सक्सेस पा रहे हैं और हर तरीके से सक्सेस पा रहे हैं। और इसके ठीक उलट जो कांग्रेस है वो कांग्रेस कहीं पर भी ना अपनी हार से सीखती है, ना लोगों के फीडबैक से सीखती है, ना अपने अंदर,
हम्म। जी बिल्कुल, फैसले लेने में भी फिसड्डी साबित हुई है।
हाँ, ना अपने अंदर जो काम करने वाले अच्छे लोग हैं उनके फीडबैक को सुनती है। तो कहीं ना कहीं इस वजह से कांग्रेस हमेशा पीछे रहती है। और आप देखिए, बात अगर Sachin Pilot और प्रियंका गांधी की जोड़ी की हो रही है तो मैं एक बात बहुत स्पष्टता से कहूंगा कि इतनी बेवफाई किसी ने नहीं झेली होगी, इतना धोखा किसी ने नहीं झेला होगा, इतना नासाजी किसी ने नहीं झेली होगी और इतना अपनों से कहीं ना कहीं अपमान किसी ने नहीं झेला होगा जितना Sachin Pilot ने झेला है।
हम्म। अपमान नहीं, जी बिल्कुल।
और मुझे लगता है, ये मैंने पहले भी कहा है कि जिस तरह भगवान शिव शंकर ने विष अपने गले में लेकर मुस्कुराता हुआ अपना चेहरा दुनिया को दिखाया, सालों साल हमेशा दिखाया, कुछ उसी तरह से अगर कलयुग की बात करें तो पॉलिटिकल विष जो है वो Sachin Pilot पीते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी नहीं छोड़ रहे अपनी निष्ठा, नहीं छोड़ रहे अपना शिष्टाचार, नहीं छोड़ रहे अपना संस्कार।
जी।
कहने का मतलब यह है कि और कुछ हो ना हो, लेकिन पूरे भारत को ही नहीं, उससे ज्यादा पूरी दुनिया के नेताओं को भी पॉलिटिकल अरीना में कम से कम Sachin Pilot से ये चीजें सीखने की जरूरत है कि इतनी आ, कम उम्र में भी इतनी मैच्योरिटी जो कि हम अच्छे अच्छों में नहीं देख पाते, बड़े बूढ़ों में नहीं देख पाते, वो Sachin Pilot में देखने को मिलती।
हम्म। जी बिल्कुल सही कहा आपने। अब ये तो आने वाला वक्त बता पाएगा कि कौन सी जोड़ी अ, बाजी मार ले जाएगी राजस्थान की, क्योंकि कुछ ही समय बचा है। राजस्थान के रिजल्ट्स आएंगे और ये साबित कर देंगे कि किसकी जोड़ी ने बाजी मारी है राजस्थान के चुनाव।
और अगर वन परसेंट ये बाजी मारने वाला खेल कांग्रेस के हाथ आ भी जाता है, जो कई सारे लोग दावा कर रहे हैं, कांग्रेसी खुद भी दावा कर रहे हैं, तो भी लोग यही चाहेंगे कि कांग्रेस एक नए क्लेवर में दिखे, कांग्रेस एक यूथ लीडरशिप का नया फ्लेवर दे, वही पुराने ढर्रे पे नहीं चले जो हमेशा चलती आई है।
हम्म। जी बिल्कुल।
और कहीं ना कहीं ये यूथ लीडरशिप इसलिए भी चाहिए क्योंकि सोचना पड़ेगा उन लोगों को जो बड़े बूढ़े हो चुके हैं राजनीति में कि आप भी जब आए थे तो युवा ही थे, उस वक्त अगर युवाओं को तवज्जो नहीं दी जाती तो आप कैसे आते। इन सारी चीजों को सोचकर अब क्लेवर फ्लेवर बदलने की जरूरत है। वही पेपर लीक, वही भ्रष्टाचार, वही महिला अपराध, इन सब सेट पैटर्नों से आगे बढ़ने की जरूरत है।
जी बिल्कुल। अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि किस तरह से कांग्रेस अपना क्लेवर और फ्लेवर बदले बदलेगी या फिर अपनी पुरानी परिपाटी पर ही चलती जाएगी। और अगर राजस्थान में जैसे बातचीत चल रही है कि कांग्रेस को भी बढ़त मिल सकती है और बीजेपी मुश्किल में पड़ सकती है, तो इसका फैसला तो जनता बहुत जल्दी सुनाने वाली है। आपकी क्या राय है, आपका क्या सोचना है, कमेंट करके जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में। आपकी नजरों में कौन सी जोड़ी है अव्वल, जोड़ी नंबर वन किसका, आप किसको अपना टैग देना चाहेंगे, सब कुछ लिख डालिएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बेहद मैटर करती है। और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखते रहिए राजस्थान संवाद। नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा, ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल राजस्थान संवाद पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।